सब यह कुछ स्टेटमेंट्स बोलूँगी आप बताईएगा कि वो फैक्ट हैं या मित हैं? जी, बिल्कुँ एक उम्र के बाद सब ही का वजन गिरता है मित है ये, एक एज के बाद थोड़ा वजन गिर सकता है लेकिन 5 कलों से जादा वजन गिरना एक बीमारी का संकेत होता है या या दाश कम हो जाने का केस, डिमेंशिया होता है नहीं, ये एक मित है, अगर मेमोरी लॉस से आपकी लाइफ या क्वाल्टी ओफ लाइफ गिर रही है, तब हम उसे डिमेंशिया बोलते हैं, अधरवाइस वो नॉर्मल है एक उम्र के बाद सभी विरद्ध लोगों को कमजूरी या थकान महसूस होती है एक मित है, क्योंकि कोई बीमारी होती है, तब ही ऐसा होता है वैक्सिनेशन सिर्फ बच्चों में होता है मित, क्योंकि ओल लेज में भी वैक्सिनेशन की नीड होती है बुजूर्गों को किसी डॉक्टर की जरूरत नहीं होती, छोटी-छोटी चीजे तो उम्र की वज़े से हो जाती है सब बुजूर्गों को ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए बुजूर्गों को ज्यादा घी तेल का खाना नहीं खाना चाहिए, मिर्च मसाले से दूर रहना चाहिए यह बिल्कुल एक फैक्ट है क्योंकि ओल्ड एज के साथ आपका डाइजिस्टिव सिस्टम हलका होता है सीनिर सिटिजन्स को भी रोज वॉक या किसी भी प्रकार की एक्सरसाइज जरूर करनी चाहिए बिल्कुल यह एक फैक्ट है, ओल्ड के साथ आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए ताक कि आपकी कार्डियक एक्टिविटी बहतर बनी रहे